आज बात ना सियासत की ना किसी साजिश की आज बात इंसानियत की उन माओं के आंसों की जो अपने जिगर के टुकड़ों को खो चुकी है और आज सरकार और सिस्टम पे सवाल कर रही है कि आखिर कब तक हम हाथसों के हो जाने के बाद एक्शन की दुहाई देंगे कब तक मासूम लापरवाही पे कुर्बान होते रहेंगे आज इसी सवाल पर हम अपने महमानों से चर्चा करेंगे लेकिन पहले इस रिपोर्ट पर गौर फरमाईए गुजरात के राजखोर्ट का गेमिंग जोन और दिल्ली का बेबी केर अस्पिताल दो शहर दो हाथसे और अपने प्यारों को खोचुके लोगों का दर कई सवालों के जवाब मांग रहा है सबसे पहले बात करते हैं राजखोर्ट में गेमिंग जोन में हुए हाथसे की गेमिंग जोन को अगनी शमन विभाग का एनोसी नहीं मिला था गेमिंग जोन का स्ट्रक्चर फाइबर और धातू से बना हुआ था बेस के तौर पर गैल्वनाईश शीट का इस्तमाल किया गया था एर कंडिशनर के लिए तार फैले हुए थे तारों को कवर या इंसुलेट नहीं किया गया था आग बुझाने के लिए अगनी शमन उपकरण मौजूद नहीं थे गेमिंग जोन में रखा था ज्वालन शील पतार्थ अगर बात दिली की करें तो तस्वीर अलग नहीं मिलती अस्पताल का लाइसेंस 31 मार्च को ही एकस्पायर हो चुका था अस्पताल को सिर्फ पांच बेड़ की मनजूरी थी लेकिन घटना के समय बारा नवजाद बच्चे भरती थे फायर डिपार्टमेंट से एक लियरंस नहीं मिला था अस्पताल में अगनी शामकुक करण नहीं थे सबसे हैरान करने वाली बात ये कि अस्पताल में एमर्जंसी एग्जिट ही नहीं थे सूरत और दिल्ली में लापरवाही की इस लंगी लिस्ट से साफ है कि हादसा इतना भयावय क्यों था नीयम काईदों की खुलेयाम धज्या उड़ाई गई टाजकोड की गेमिंग जोन के मालिक सहित साथ अधिकारियों पर गास गिर चुकी है तो दिल्ली में बेबी केर अस्पताल का मालिक भी सलाखों की पीछे है लेकिन सवाल हादसे के बाद आक्शन का नहीं है सवाल ये है कि हादसे से पहले नीयमों के अनुसार कारवाई क्यों नहीं हुई ये पहली बार नहीं है जब ऐसे हाथसों में मासुमों ने अपनी जान गवाई हो लेकिन सवाल ये है कि क्या ये आखरी होगा क्या सरकार और प्रशासन की मीन्द इस बार किसी हाथसे के होने से पहले तूटेगी ब्यूरो रिपोर्ट भारत एक्स्प्रेस और इस अफसोस नाक वाके पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए पैनलिस मौझूद हैं एसके धेरी जी पूर्व प्रमुक दिली फायर सर्विस माया सिंग जी समाजिक कार्यकरता और पवन शर्मा जी प्रवक्ता आमाद्मी पार्टी माया सिंग जी राजकोट के पूर्व मेयर, कलेक्टर, मुनिसिपल कमिशनर यहां तक के बीजेपी, MLA, रयानी सब ने राजकोट के गेमिंग जोन का दौरा किया था फिर जब आग लगी 27 लोग जान से गए तो F.I.R. सिर्फ कुछ लो रैंक आफिसर्स पे इन जूनियर लेवल आफिसर्स के हाथ में कोई पावर नहीं होता मगर लापरवाई की सजा ये भुकते हैं देखी ये जब इस तरह के हाथ से कहीं भी होते हैं तो ठीक रहा कहीं तो फूटना होता है या न और सबसे जो कमजोर कड़ी होती है उन चीजों में गास गरती है बड़े बड़े चहरे हमेशा इन दायरों से निकल जाते हैं इन अपराधों से बरी हो जाते हैं लेकिन समस्या ये होती है कि हमारे देश में बहुत समय से हम लोग इसफे विचार करते आ रहे हैं उस समय पहले एक ब्रिश टूठा था जिस पिए एक्सिस नंबर आफ टिकेट रिलीज कर दी गया था लोग इतने लोग मर गए हादसे में तो हम पिछले और भी बहुत सारे हादसों को अगर उठाएं और सबक लें और उनको हम एनलेसिस करें तो हम यह देखेंगे कि सब ना सब यह जिस तरह के हादसे हैं वो एक मानविय भूलवू के साथ एक भरस्ट तंत्र की कहानी कहते हैं कि यह भरस्ट तंत्र से हमारा देश जो है जुगाड तंत्र पर चल रहा है और एक भरस्ट तंत्र की कहानी है जिसको हम बोलते हैं कि जो उत्रपरदर्स से ब्लॉंग करते हूं वो समझ रहते हूं कि जुगाड क्या होता हर चीज को किसी भी एक टेक्निक से एक इनलीगल तरीके से चलाने को हम जुगाड कहते हैं तो राजकोड भी एक इस तरह की भावा इस्थिती का एक्जामपल था आप यह देखिए कि वह दो साल से प्रशासन और शासन की नाक के नीचे इतना हाई टेक्स तरीके से चल रहा था ऐसा ना हो कि लोगों को इसका संग्यान ना हो चलिए वह भी चला माल लिया जब तक होने का इंतजार ही ने उनको उन्होंने की बात नहीं कि अगर हम आपे हॉट वर्क पर्मिट कर रहे हैं तो अगर हम और हम हाई टेक्स तरी से तो वहाँ पर बहुत सारी चीजों का काम करा जाता कि पहले आप इस तरह की स्थिती से को मान के चलिए के यह भी हो सकता है उस त पब्लिक हेल्थ में काम किया मोहला क्लिनिक बनाएं यह काम किया हम आदमी पार्टी सरकार ने बहुत उम्दा शाबश बेबी केर अस्पताल का लाइसंस एक्सपायर हो गया था यह तो सेकंडरी बात है जब एमर्जंसी एक्जिट ही नहीं था तो पहली बात लाइसंस मिला ही कैसे? कि जो भी दोसी होगा उसके खिलाफ तारवाई तो होगी ही होगी लेकिन उसके साथ उपाई भी निकाले जाएंगे ताकि वविस्वें ऐसी कटना तुवारा ना हो सके क्योंकि यह लाइसंस आपने दिखाया भी कि पांच बैड का लाइसंस होस्पिटल के पास था और स्वास वाग के द्वारा दो केस इस मालिक के उपर ही पहले ही कोड में है जो कि दोसी सावित अभी तक नहीं हो पाए है लेकिन केस सल रहा है हमारी मांग यह है कि जो जो अधि करने बहुत जरूरी है कैसा है तत्थ आपके सामने आने चाहिए जनता के सामने आने चाहिए जब पांच बैड का अस्पताल था आपने तत्थ दिखाई भी 31 मार्च को उसका लैसंस खतब हो गया था पांच बैड का लैसंस था उसके बाद इन्हों ने एप्लाई किया एप के हेल्थ मिनिस्टर सौरफ भरवजवाज को के मीटिंग बुलाई जाये साथ नवजाद बच्चों के मर जाने के बाद याद आया कि मीटिंग बुलानी जानी चाहिए यह दिली में तो दिली सरकार ने एकसल ले लिया लेकिन आपको याद होगा मोरी पे क्या हुआ राज क जाए जहां आपकी सरकार है वहां की बात कीजिए यह ना जी मैं पूरी बात कर दूँ दोनों चीजों में डिफरेंस है जब गोर्टपोर के अंदर कुस साल के बाते हैं उससे कुछ बच्चों की डैथ हुई थी उसमें क्या हुआ जिसने आवाज उठाई उसके उपर केस ह बात करेंगे इस बारे में बीजेपी प्रवक्ता का इंतजार है आप अपनी गवर्मेंट की बात कीजिए जो आपके दिल्ली शहर में हो रहा है उसकी बात कीजिए बहुत जल्दी फैसला किया है कि दो फ्लोर्स के अस्पताल में भी पायर सेफटी एक्विपमेंट होना च सारे अधिकारियों को मंतरी सोरफ भारत्वा जी ने आदेश दिया कि दिल्ली के सारे प्राइवेट और सरकार इस्पतालों का निरिक्षड करें सीडियों मों चेक करें कि किस अस्पताल की स्थिति क्या है और 6 जून तक सब को सर्टिफिकेट समिट करने के ला आदेश दिय कि सारे इस्पतालों की स्थिति बता हैं कि फायर फैटिक एक्क्यूपमेंट्स हैं सारे जो सारे इनको स्टेप लिए कि नहीं लेकिन आज देखें सारे घटना आने के बाद आपको सरकार की इंटेंशन देखनी पड़ेगी दोस्यों के खिलाफ हम किसी तरह से खड़े नही लिए लेकिन दिली सरकार पहली सरकारेज ने कहा कि कितना बड़ा अपरादी हो हम उसको छोड़ेंगे नहीं और आगे से ऐसी कटना कोई ना हो उसके सारे इंतजाम भी किया जाएंगे चाहे सारे हॉस्पिटल का ओडिट करना हो फायर फैटिक एक्क्यूमेंट्स की बात हो तो तमाम सारे अधिकारी जो जो दोसी पाई जाएंगे उनके खिलाफ अपरादिक मामला चलाया जाएगा उनके खिलाफ ऐसा एक्षेण लिया जाएगा ताकि भबिषमें कोई ऐसा अपराद को छुड़ना सके बिना किसी मिलिभगत इस तरह से अपराद पाने के दिली सरक काम कर रही है लेकिन मैं आपके मात्यम से सारी सरकार को सारे अधिकारियों को राज़िती करना चाहता हूं कि जो जो अधिकारी जहां जहां पर जिसकी जिम्मेदारी है उसको निवाएं क्योंकि यह मामला नवजात बच्चों का नहीं यह पूरे देश के लिगार करते रहें दूसरों पर डाल दीजे इलजाम सके डेरी जी दिल्ली में कई इलाकों में अन्रेजिस्टर्ड अस्पताल चल रहे हैं हर साल ऑडिट होना चाहिए इनका लेकिन होता नहीं ऐसे में जनता को कैसे बचाया जाए इस तरह के हाथसों से सबसे पहली बात तो मैं यह कहूँगा कि क्या हम इंतजार करते हैं कि कोई एक्सिडेंट हो और उसके बाद हम लोग जो है उसका और फायर सेफटी औरिट करेंगे या नहीं करेंगे और क्या हम लोग इस बात की इंतजार तब करेंगे जब डिजास्टर हो जाता है तो तो चोट बच्चों की डेथ हुई है, इस साथ बच्चों की, इस पर्टिकलर बिल्डिंग के अंदर जहां तक मुझे बताया गया है, तो डेड़ सो मीटर का टोटल प्लॉट है, और उसके नीचे कम सकम 30 सिलेंडर पड़ होते हैं, ऑक्सिजन के जिस सारा दमाल हुआ, और जिस स कभी ये चेक किया कि NOC देने के बाद हमने जाके देखा कि वो सिस्टम सारे चलते हैं या नहीं चलते हैं जो लगाया जाते हैं आग की दुरगटना को बचाने के लिए, लेकिन ये कोई देखता नहीं है कभी भी, ये जब भी आप देखिए, जब कोई मेजर हाथसा होता है तो यही कहते हैं जी NOC नहीं दिया था, या NOC दिया था तो उस टेम हमारे जितना ऑपरेशनल काम करता था, सिस्टम वो काम नहीं कर रहा था, या पानी नहीं था, या बिजली नहीं थी, या ये नहीं था, कोई ना कोई उसमें कमी निकाल के दिखा देंगे ताकि अपनी ज पे कोई खतरा ना बने जहान तक temporary पंडाल का सवाल है तो दिल्ली भरा हुआ है अन्लाव कर हमारे साथ व्मक्राइब प्रवक्ता रिशब तिवारी जी धिशुड़ सहति हैं रिशब् तिवारी जी गुजरात हाइ कोर्ट ने सीधे बीजेपी हुकूमत पे निशाना साधा है कहा है कि अब बीजेपी गवर्मेंट पे भरोसा नहीं रहा क्या आप ये कहेंगे कि विपक्ष भी हाई कोर्ट भी विपक्ष के साथ मिली हुई है या कोई ठोस कदम उठाए जाएंगे कैसे हाथ से नहुंगे देखिए सबसे पहले भारत एक्सप्रेस की पुरी टीम से मैं माफी मांगना चाहूंगा मैं काफी लेट जुड़ा हूं किर्पिया उस चीच के लिए चमा करें दूसरी बात धन्यवाद चर्चा में आम अंतित करने के लिए देखिए मैडम हम उन पार्टियों में से नहीं है कि अगर कोई सम्विधान भारत की सम्विधानिक संस्था है चाहे सुप्रीम कोट हो चाहे लेक्सन कमिशन हो चाहे एड़ी हो अगर हमारे अगेंश्ट कोई फैसला देती है तो हम सीना पिटने लग जाएं कि रेरे सब बिग्या है सब अगेंश्ट हो गया है जी कते ही नही है और चाहे मोरभी की घटना ही अगर हम गुजरात की याद कर ले तो जो कहा जा रहा था जो नरेटिव सेट क्या जा रहा था कि जो उसके मालिक है वो तो बीजेपी से जुड़ेवे हैं उस पर कोई कारवाई नहीं होगी उस सारे लोगों पर करवाई हुई है और आगे भ सुपर मॉडल साबित रिशब जी सियासत मत करिये सवाल पूछने के लिए हम यहां पर मौजूद है आम आग्मी पार्टी से सवाल हम पूछेंगे दिल्ली में क्या हुआ यहां क्या हुआ आप गौर फरमाईए के राजकोट में क्या हुआ कैसे आपके नाक के नीचे बिना लेकिन हम अपनी बात कर रहे हैं एक जमिनादार पार्टी के कारगता होने के नाते मैंने सपष्ट कहा कि हम उस चीज़ पे बिल्कुल रूप से कोई डिलाई नहीं बख्षेंगे लेकि वात्सा होने की बात की बात नहीं हो रही है ना रिशब जी हाथसा हुआ क्यों यह प लोकल सरकार में जो मवजूद रहती है वह एक एक चीज़ पे पैनी निगाय करके एक रूल बनाती है आप इस चीज़ से अगरी करते हैं नीचे संस्था पे रहने वाले जो अधिकारी है उनसे अगर कोई कमी हुई है या उनकी लापरवाई हुई है तो जम्मेदारी सरकार की बनती है मैं स्विकारता हूं इस चीज़ को मैं नहीं है इस चीज़ से डिना करता लेकिन उसके बाद सरकार की मनसा क्या होनी चाहिए सवाल इस पे होना चाहिए कि अगर ऐसी घटना घटी है तो क्या आगे भी ऐसी घटना घटी रहनी चाहिए क्या क्या इस पे करवाई क हुई तो उस पे मैं कह रहा हूं गुजरास सरकार ने कड़ी करवाए की है और आगे ऐसी कोई घटा ना हो इसके लिए हम संकल्पद है लेकिन एक डिल्ली के अंदर हमारी केंद में भी सरकार है एक विस्प की सबसे बड़ी पार्टी है दिल्ली भी हमारे देश का हिस्सा है को किस तरह की बेरहमी है गेमिंग जोन बनाने वाले पार्टनर्स की पैसे बचाने के लिए या बहुत ज्यादा मस्रूफ थे इसलिए पायर सेफटी सर्टिफिकेट के बगेरी गेमिंग जोन चला रहे थे देखे बात रिशब जी से मैं भी करना चाहूंगे रिशब जी ठीक है हमारी ऐसा है चुकि यह सत्ता या साशन का विशे नहीं है इंसानियत से मुद्धा है रिशब जी रिशब जी आप माया जी की बात तो सुन लीजे रिशब जी यह बात चुकि एक बहुत समवेदन शी जड़ गया उन्हें नहीं ला सकते जैसे कि अभी बोला था कि गुजरात में एक लड़का कानेडा से आया उसने अभी 18 तारी को ही कोर्ट मेरीज करी थी और अपनी वाइफ का वीज़ अपलाई करके वह वहां घूमने गया था अपनी नव विवाई जिने के लिए मज़ा लेने के लिए उसके बाद वो जल गया उसके पेरेंट्स आ रहे हैं कनेडा से तो सोचिए ऐसे लोगों को हम अफसोच जाहिर करके ऐसे परिवारों को उनको हम क्या दे रहे हैं कुछ नहीं दे रहे हैं समस्या है कि अगर हम समवेधन शील होकर इन मुद्दों पर बात करें हम डिली ना करके गुजरात ना करके मौर भी ना करके हम इnyचानियत पर बात करें तो अलग तरीके से बात होती है चूक कि देखें दो साल से विदावट पर्मीशन और जहां पर सब बड़े बड़े श्यासत दानों ने अपना दोरा करा।। जोने कभी भी द्वारा करने से नीचे जब सारी अमला तंत्र उनकी सुरक्षा में जुटता है तो यह चीज़े भी देखी जानी चाहिए क्योंकि वहाँ पर सरकारी है प्लिस वा गया शासन के लोगे सब गए जब गया तो यह सारी चीज़ें इतनी नगलिजिए तो माना जा चाहिए और उसमें देखे चोटी जो चोटे लोगों पर गास गरनी है तो चोटे लोगों के साथ बड़े लोगों को भी आना चाहिए वह बड़ी क्लीन चिट जल्दी चाहिए पावन शर्मा जी आपके हेल्थ मिनिस्टर सौरभ जी प्रेस कॉन्फरेंस में बता रहे हैं पांच बेड़ की इजाज़त दी थी मगर दस से ज्यादा बेड़ लेकर ऑपरेट कर रहा था बेबी केर अस्पिताल तो विवेक विहार में आम आदमी पार्टी के मले राम निवास गोयल बहुत गहरी नीन सो रहे होंगे शायद ना सिर्फ जब बीजेपी कारे करता हूं क खरमें जबर्दस्ति गुसना होता है तब ही नीन से जाकते हैं शायद माया जी ने जो बात कही वह एकदम सत्य बात कही हम चाहे कितना भी स्वानतुना दे लें कुछ भी कर लें लेकिन जिनके बच्चे को निगला सकते यह बहुत बड़ी बात है यह किसी सरकार के लिए ब मालिक कितना ही बड़ा हो उस पे कारवाई की जाएगी और ऐसी घटना दोबारा ना हो उसके लिए आदेश दियेगे कि हर CDMO अपने अपने एरिया में जाके चेकिन करेंगे और 6 जून तकी रिपोर्ट समिट करेंगे कि ऐस तरह से कोई भी अस्पताल आगे नहीं मिलना चाहि किसी भी दोशी को बचाएगी नहीं कारवाई की जाएगी एक साथ और पेस किया जाएगा ताके कोई आगे से अधिकारी करम्शारी को इस तरह कि बचा सके तो दोश्यों को भी मत बचाना ऐसके डेरी जी आम आदमी पार्टी को ऐसा लगा कि जो नर्सिंग होम्स फर्स या second floor पे होते हैं उन्हें emergency exit की जरूत नहीं होती कि इस बलबूते पे ये फैसला लिया गया कितना मुनासिब है ये सोचना और क्या fire safety department से मशवरा किया गया था ये तेह करने से पहले जहां तक मुझे पता है इस particular building के लिए कोई NOC fire की तरफ से नहीं लिया गया था क्योंकि इन्होंने सोचा था चोटी सी building है क्या जरूरूत है इसके अंदर इसलिए उसमें दो staircases भी नहीं थी और जो staircases थी वो एकी थी उससे बड़ी मुझकल हुई लोगों को नीचे उतारने की उसकी विर्तविती चौड़ी नहीं थी कि कम सकम दो आदमें इकटे निकल सकें उसके अंदर से यह सब चीज़ें जो है planning के time जब building बनती है उससी समय देखनी चाहिए क्योंकि जहां आपने किसी भी building की occupancy change की तो उसी समय आपको पता होना चाहिए कि यहां पर किसी ना किसी दिन accident होगा और casualty होगी लेकिन लोग इस बात के लिए तयार नहीं रहते आप छोड़े घरों में देखते हैं आजकल आगे लग रही है और flats के अंदर कोई दो मर रहे हैं कोई चार मर रहे हैं यह को तरीका थोड़ी है एक शैर क अंदर जिन्दगी बिताने का प्लैनिंग इस तरीके से होनी चाहिए कि पहली बात तो आग ना लगे दूसरी बात अगर लगे तो उस पर तुरंट काबू पाया जा सकते हैं तो फिर आपकी तो खाली उन्होंने नोकरी नोकरियां दे रहे हैं लोगों को यहां काम करने के पैसे कमाने के लिए बागी लोगों की जान बजाने के लिए कुछ नहीं किया हुआ दोकरी से यादा है रिश्यप तिवारी जी बीजेपी सरकार ने हेल्ट सेकरेटरी दीपक कुमार को पहले ही क्यों सस्पेंड की किया था जब दिल्ली में मेडिसन स्काम्स का सामने आया कुछ महीने पहले आज इतना बड़ा हाथसा हुआ और सेक्रेटरी साफ फोन नहीं उठा रहे हैं कोई धंक आफसर नहीं मिलता क्या इतनी जिम्मदारी वाली पोस्ट के लिए सवाल मिझे से है जी आप ही से है यह मोच कुछ में होते हैं अगर आप दिल्ली सरकार के अंदर देखेंगे तो वो दिल्ली सरकार के इंतगात आता है और केंद सचीव की बात करेंगे बनलाफ करके सामने जबसे सर्विस्जिस के अंदर आपने अपने अधकारी चीन है वह साथ के आते हैं आप सच बोलिए विभागिया सचीव होते हैं उसके पीच में मौमिनानटम आया था जिसमें सरकार भी उस करेंगी वह इसलिए था क्योंकि कई ऐसी चीजह आई ची जैसे महला क्लीनिक को लेकर आई कि वहां पे का रहें दवाई नहीं है दवाई बाहर सड़ रही है गोदामों में सड़े पाए गए तो बहुत सारे चीजों को देखते वे यह बकायदा गौर्णमेंट के तरफ से और समिधान के तहट कोई गैर समिधानिक तरिके से नहीं चीज़े लाई गई है जहां तक आपने बात का कि विभागी में चेंज को लेगा है इसलिए और राजकोट में हुए हादसों में इतना तो साफ है कि सुरक्षा नियोमों के खुले आम धजया उड़ाई गई इसलिए म कि समय आ गया है कि हम हादसों के होने का इंतजार ना करें निर्दोश लोगों की जिन्दगियों के साथ जान लेवा ला परवाही का खतरना खेल ऐसा नहीं चलेगा